प्रचार में देखते हैं कि ठंडा ठंडा कूल कूल बोलता है, ठंडा ठंडा कोल्ड कोल्ड नहीं। वो बोलता है कि हाँ हाँ गर्मी लग रहा है तो थोड़ा पाउडर लगा लो, कूल कूल हो जाएगा। कोल्ड कोल्ड बोलेगा तो मतलब खराब कर देगा, एकदम जम जाएगा। अभी हम जो पढ़ेंगे वो BLACK BOOK का वन वर्ड है, सॉरी IDIOMS है। और ये जो इडियम और इडियम है, हम क्या करते हैं, सारा ट्रिक से याद करते हैं और ट्रिक से याद करने के बाद लास्ट में एक मॉक टेस्ट लगा लेते हैं, ठीक है। और मॉक टेस्ट लगाने के बाद हम कंफर्म हो जाते हैं, आत्मसंतुष्ट हो जाता है हमको कि हाँ हम जो याद किए हैं वो याद हो गए हैं। अभी हम ए जो है, ए का सीरीज पूरा ख़त्म हो चुका है, बी का सीरीज पूरा ख़त्म हो चुका है, अभी हम सी के सीरीज में चल रहे हैं और ये तब तक सिलसिला जारी रहेगा जब तक जज ना पहुंच जाए, ठीक है। ये BLACK BOOK का है। तो अगर आपको लगता है कि बेहतर है कि हम खुद से रट लें तो आप वो कर सकते हैं। आपको लगता है कि नहीं, इस ऐसा वीडियो तो और कहीं भी बड़ा-बड़ा प्लेटफॉर्म पे पड़ा हुआ है, आप वहाँ भी देख सकते हैं। आप जहाँ पे आपको अच्छा लगे, आप जहाँ पे कंफर्ट हो, आप वहीं देख सकते हैं, क्योंकि अभी तो हम यूट्यूब पे छोटा सा बच्चा हैं, है कि नहीं। <coughs> तो उम्मीद करते हैं कि ये जो सेशन है वो आपको ठीक लगेगा, और अगर ठीक लगेगा तो आप हमारे साथ कंटिन्यू बने रहें। बढ़ते हैं आगे। एक है कम टू ग्रिफ का मतलब होता है दुर्घटना या असफल हो जाना। अच्छा, यहाँ ग्रिफ का मतलब होता है दुख, ग्रिफ मतलब क्या हो जाता है, दुखी होना। तो कम टू ग्रिफ, अब जब आदमी को दुर्घटना होता है तो क्या होता है, दुखी तो होता है, या फिर असफल होता है तो क्या होता है, दुख होता है। तो have an accident, have an accident, come to grief. अब कैसे याद रखें, ऐसे याद रखते हैं इसको। कम टू ग्रिफ का मतलब होता है कम टू ग्रिफ। हम लोग बचपन में खेलते थे क्रिकेट, तो क्रिकेट खेलने के क्रम में क्या करते थे कि बैट लाते थे और वो बैट अपने से छील के बनाते थे। कोई पटरा होता था, है ना, उसको हैंडल बनाते थे। और अगर गलती से नया बैट खरीद ले तो उसमें एक पकड़ने के लिए ग्रिप होता था, ग्रिप, और वो बहुत जल्दी फट जाता था, नॉर्मल सा होता था, है ना। हम लोग के सौ डेढ़ सौ में तो बैट मिलता था और उसमें ग्रिप लगाता था, तो एकदम शुरू शुरू हमको लगता था चार पांच बार धुलने के बाद वो खत्म हो जाता था, तो बहुत दुख होता था, है ना। कहा ले अरे ग्रिप फट गया, ग्रिप तो पकड़ने वाला होता है, लेकिन हम ग्रिप से याद करवा रहे हैं, ट्रिक से याद कर रहे हैं कि रे ग्रिप है ना तुरंत फट गया। अब जो बच्चा बैट लेकर के आया नया वो उदास हो जाएगा, क्योंकि वो चिपकेगा भी नहीं, तो वो उदास हो जाएगा, नहीं क्या हो गया वो कि साला हम तो नहीं हो पाए ढंग से, अब सफल कैसे होंगे, मेरा बैट तो टूट गया, फट गया ग्रिप, अब मारेंगे तो बैट हाथ से छूट जाएगा, तो इसका मतलब अब दुख हो जाएगा, वो परेशान हो जाएगा। अब बोलेगा हम असफल हो जाएंगे, क्रिकेट नहीं खेल पाएंगे, हम नहीं बन पाएंगे बड़ा क्रिकेटर, है ना, असफल, क्योंकि उसके साथ दुर्घटना जो हो गया, तो असफल होना। कम टू ग्रिफ, किसमें आ गया वो, अब ग्रिप में आ गया, ग्रिप पर लेके बैठा हम ग्रिप में आ गए, फट गया है। तो कम टू ग्रिफ का मतलब तो दुर्घटना या असफल होना, हैव एन एक्सीडेंट हो जाना, कम टू ग्रिफ।
कम टू लाइट मतलब प्रकाश में आना या पता चलना। नहीं बोलता है कम टू लाइट, हम बोल रहे हैं कम आओ, टू लाइट कहाँ पर, जहाँ लाइट जल रहा है वहाँ पे आओ। काहे ले? अरे आओ तो तुम्हारा सब चेहरा देखेगा, कल पकड़ाया था ना आठ बजे रात, तुम्हारा चेहरा देखेगा, पहले आओ तो सही सामने, है ना। तो कम टू ग्रिप मतलब प्रकाश में लाना, सबको बातों को बता देना, ए आठ बजे रहती है वहाँ, पकड़ाया था, घर बन रहा है वहाँ, है ना, कौन था पता नहीं, पता नहीं चला है, लेकिन सबको मालूम है कि कौन था। तो इसका मतलब क्या है, यह है तो प्रकाश में आना, प्रकाश में लाना किसी को, है ना, मतलब कोई बात जो है वो उजागर करना, जो छुपा हुआ है उसको प्रकट करना, एक्सपोज कर देना उसको, है ना, रिवील करना। तो कम टू लाइट का मतलब प्रकाश में लाना, यानी कि बीन रिवील्ड, उजागर कर देना। लास्ट में मॉक टेस्ट लगा कर देखेंगे, आत्मसंतुष्टि, कलेजी, पोटा, भोल्टी सब संतुष्ट हो जाएगा उससे। आगे come to term with something मतलब हालात से समझौता कर लेना। Come to term with something, come to term मतलब उसी टर्म में हम आ गए जैसा हम थे। मतलब नहीं होता है सपना बड़ा बड़ा हम लोग देखते हैं, क्या सपना बड़ा बड़ा देखते हैं कि ये काम करते हैं ऐसा हो जाएगा, उसके बाद ये करेंगे, ये करने के बाद थोड़ा सा हमको लोग जानने लगेगा, ये करेंगे वो करेंगे, लास्ट में नहीं कर पाते हैं, है ना। आदमी को कहा जाता है ना कहानी में कि एक्सपेक्टेशन से ऑलवेज हर्ट्स, मतलब आशा जो है ना हमेशा चोट पहुंचाता है, हमेशा। इसलिए आशा और उम्मीद बहुत कम करना चाहिए, मेहनत ज़्यादा करना चाहिए। तो वही होता है कम टू टर्म। लास्ट में हम लोग क्या करते हैं, हालात से समझौता कर लेते हैं। तैयारी कर रहे हैं, मान लेते हैं सीजीएल का और एमटीएस निकल गया, फिर भी क्या करते हैं, करते हैं नौकरी। क्यों मालूम है? क्योंकि स्थिति खराब है तो हालात से समझौता करना पड़ता है। ऐसा मान लेते हैं सीजीएल में सोच रहे थे कि ये साला लेंगे बहुत बड़ा पोस्ट, नहीं मिल पाया, तो हालात से समझौता करना पड़ता है, है ना। दुर्गा पूजा है, कोई भी त्यौहार है, कपड़ा खरीदना है, है ना, पसंद आया आठ सौ का पॉइंट, लेकिन लिए तीन सौ वाला, क्यों? हालात से समझौता करना पड़ रहा है। तो कम टू टर्म, उस टर्म में हमको आना पड़ा, क्यों? क्योंकि है ही नहीं मेरे पास, तो विथ समथिंग, किसी चीज़ के साथ उसे में आना पड़ा, मतलब हालात से समझौता कर लिए। तो come to term with something मतलब किस किस टर्म में हम लोग ढल गए, तो जो जैसा चीज़ था हम वैसा ही में आ गए, विथ समथिंग, जो जैसा देखे वैसा ही में चले गए। कम टू समथिंग, उसको बोलते हैं हालात से समझौता कर लेना। To gradually accept a sad situation, gradually accept मतलब धीरे धीरे करके, चल ठीक है चल ठीक है कर करके क्या किए, एक्सपेक्ट कर लिया, ऐसा कर लिया, किसको, सैड सिचुएशन, बेकार सिचुएशन को। कम टू द पॉइंट का मतलब होता है मुद्दे की बात करना, बोलता है कम टू द पॉइंट मतलब इधर उधर भटको नहीं, सीधा कम टू द पॉइंट, है ना, तो सीधा मुद्दे पर आओ।
और सीधा मुद्दे पर आओ, और जो मुद्दा बात है जिसे नहीं बोलता मीटिंग बुलाओ, और मीटिंग बुलाने का, अरे हम लोग का गांव में हमेशा पंचायत होता है, लेकिन आज पंचायत हुआ मान लेते किसी का झगड़ा का, जाते जाते उसमें एक बात उठता है कि जिसका शादी होगा ना वो जो मीट देगा तौल के, बकरा का मीट, खसी का मटन, वो दो किलो बढ़ा दो। हर पंचायत में यह बात हो जाएगा, मतलब कोई मुद्दा पर बात ही नहीं करेगा। तो सबको बोलना पड़ता है कम टू द पॉइंट कि हम अपना झगड़ा वास्ते बैठाएं, तुम लोग को मीट बढ़ाने वास्ते नहीं, चल बैठाओ। तो इसका मतलब कम टू द पॉइंट का मतलब होता है मुद्दे की बात करना। कम टू द पॉइंट का मतलब क्या होता है? मुद्दे की बात करना। To speak plainly about the real issue, जिसके लिए हम बैठे हैं उसके लिए अभी हम पढ़ा रहे हैं, और हम पढ़ाने के क्रम में दूसरा बात करने लगे कि देखो इतिहास में ऐसा लिखा गया है कि मैं नास्तिक क्यों हूँ का बुक लिखा है भगत सिंह। ऐसा अगर हम बताने लगे मैं नास्तिक क्यों हूँ कौन लिखा, भगत सिंह लिखा, ठीक है, है ना। लाख बख्श किसको कहते हैं, ये अगर ये सब हम बताने लगे तब क्या होगा, तो मुद्दे से भटक जाएंगे। तब बोलिएगा आप लोग कमेंट में sir come to the point, मुद्दे पर आइए। तो कम टू द पॉइंट मुद्दे की बात करना। कम ट्रू का मतलब सपने सच होना। कम यार सच हो रहा है, ट्रू मतलब क्या, सच होना। तो जो जो हम सोचे थे हो रहा है सही, है ना, हालांकि बहुत कम ही होता है। तो कम ट्रू का मतलब होता है सपने सच होना, सपने सच होना। To happen in the way you had hoped, मतलब तुम जो आशा किया था वैसा ही कुछ हो रहा है, उसको बोलते हैं कम ट्रू। क्या बोलते हैं उसको? Come true. Come what may, चाहे जो भी हो जाए। कम वाट मे, वाट मे मतलब क्या हो सकता है? अगर ऐसे ही बोले तो मे मतलब क्या होता है, पॉसिबिलिटी को ही बताता है। चाहे जो हो जाए हम करके दिखाएंगे, तो चाहे जो हो सकता है कम वाट में, चाहे जो हो जाए। तो नो मैटर व्हाट हैपेंस, हम ये काम करेंगे तो करेंगे, चाहे जो हो जाए, उसका हमको कोई मतलब नहीं है, है ना। आसमान जमीन एक कर देंगे, छोड़ेंगे नहीं। कूल अबाउट वर्किंग मतलब काम करने के लिए तैयार होना। वर्किंग मतलब क्या होता है, काम करना, और कूल मतलब बहुत अच्छा। एक होता है कूल, इसका मतलब होता है ठंडा। एक होता है कोल्ड, इसका मतलब भी होता है ठंडा। ये कूल का मतलब होता है अच्छा ठंडा, आहा, जो हम लोग एसी में लेते हैं गर्मी के दिनों में, हाँ अच्छा लग रहा है, ठंडा लग रहा है। ये होता है खराब ठंडा, कि बाहर निकलने के बाद स्वेटर वेटर पहनने के बाद भी साला हवा लगता है, और उसके बाद किचकिचा जाते हैं कि साला कहीं घुस निकाल रहा इधर से घुस के, तो वो होता है कोल्ड। इसलिए प्रचार में देखते हैं कि ठंडा ठंडा कूल कूल बोलता है, ठंडा ठंडा कोल्ड कोल्ड नहीं, वो बोलता है कि आहा गर्मी लग रहा है तो थोड़ा पाउडर लगा लो, कूल कूल हो जाएगा। कोल्ड कोल्ड बोलेगा तो मतलब खराब कर देगा, एकदम जम जाएगा है ऐसा करके, तो वो होता है कोल्ड। तो ये लिखा है कूल है मतलब बहुत अच्छा है, किसमें, काम करने में। इसका मतलब काम करने में कूल है, अच्छा है, यानी काम करने के लिए हमेशा वो तैयार है। तब कूल है तब तो वह कूल है तब तो तैयार रहेगा, और नहीं तो फिर तो कोल्ड रहता तो गलत हो जाता। तो रेडी टू वर्क, काम करने के लिए हमेशा तैयार रहना। ये दुर्गा पूजा का शर्ट दो, इसको किसी किसी को ना काम में मन लग जाता है वो।
कूल एज कुकुम्बर का मतलब होता है धैर्यवान। कुकुम्बर मतलब खीरा होता है क्या? कुकुम्बर तो कूल एज कुकुम्बर मतलब धैर्यवान होना। देख लो इस बंदे को, नाम ही है इसका कैप्टन कूल, है ना, एकदम शांत मिजाज का रहता है कैप्टन कूल। पानी प्यास लगे खीरा खा लो दस बारह को, देखो पानी प्यास थोड़ा बुझ जाएगा, है ना। तो कूल एज ए कुकुम्बर का मतलब क्या होता है? धैर्यवान, क्योंकि वो धैर्य रखता है, धीरे धीरे प्यास बुझा देगा। ऐसे भी ये हमारे कैप्टन कूल साहब धैर्य रखते हैं, to be calm. Cool his heels का मतलब इंतजार करना। कूल मतलब क्या? आह। कूल जहां जहां आया सी डबल एल, तो समझ जाना वो जो है पॉजिटिव मीनिंग देगा। और हील्स का मतलब होता है एडी, एक होता है H E H double E L heel मतलब एडी, एक होता है H E L heal. ये हील का मतलब होता है भरना, जैसे घाव होता है ना तो उसका भर जाना, वो होता है ये हील, ठीक है। और ये हील का मतलब होता है एडी। अब वो अपना, जैसे हम लोग क्या करें, एडी समझ में आता है ना। अब एडी क्या है, जैसे मान लेते हैं कि खड़ा है, चुपचाप खड़ा है, कूल हीज मतलब यहाँ लिखा है कूल हीज हील्स, हील मतलब क्या, अपना एडी को एकदम आराम से करके, कूल है, खड़ा है, कूल है, खड़ा है मतलब खराब नहीं लग रहा है उसको, अच्छा ही लग रहा है, कूल है तो अच्छा ही लग रहा है, मतलब इंतजार करना उसको पसंद है। आ जाएगी दसवीं है ना, आ जाएगी, जाएंगे मिलने के लिए उधर, भले पकड़ा जाए चलेगा, ऐसा तो कूल है, इंतजार करना पसंद है। मोहब्बत कभी करके देखो बड़ा मजा आएगा। कूल his hills मतलब इंतजार करना है, भले हमको नहीं देता है, अब सकले दरिंदा है तो कौन देगा, कौन आएगी मेरे पास। तो कूल his hills मतलब इंतजार करना, टू कीप केप्ट वेटिंग, किसी का इंतजार करना। कोपित का मतलब होता है सामना करना। कोपित का मतलब क्या होता है, सामना करना, किसी चीज का हैंडल कर लेना, है ना। कोपित क्या है वो, कोपित। कोपित मतलब सामना करना। दो तीन बार अगर हम बोल लेंगे ना इसको तो याद हो जाएगा। कोपित सामना करना, कोपित हैंडल करना, कोपित सामना करना, कोपित हैंडल करना, कोपित सामना करना, कोपित हैंडल करना, ये सब अगर बोल ले तो हमें याद हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ कुछ होता है जिसका ट्रिक नहीं बन पाता है, है ना। और नहीं तो आप अपने से याद रख रहे है ना, कि ऐसे कॉपी का स्पेलिंग तो सी ओ पी यू आई होता है, वाई होता है लास्ट में, कॉपी में वाई होता है ना, सी ओ पी वाई। अब अगर वो कॉपी है और यहाँ ये भी है तो इसको भी कॉपी पढ़े। तो आज का हम लोग क्या कर रहे हैं, कॉपी और कलम से सामना ही तो कर रहे हैं मैथ्स का, है ना। क्या कर रहे हैं, कॉपी और पेन का हम लोग सामना ही कर रहे हैं। अरे कैसे कॉपी पेन से, सौ परसेंट एक मतदाता सूची में दस परसेंट ने वोट नहीं डाला, चौरासी परसेंट मत अवैध था, जीतने वाले को पैंतालीस परसेंट मिला और जो जीत गया वो दो सौ मतों से ज़्यादा से जीत गया। बताइए कुल मत कितना था। अब कॉपी निकालेंगे, कलम निकालेंगे और उसके साथ सामना करना स्टार्ट, कॉपी साथ, है ना, उसके साथ सामना करने के लिए क्या करेंगे, स्टार्ट कर देंगे। क्या करेंगे, टोटल सौ वोट होता है, ठीक। दस परसेंट ने वोट नहीं डाला, हम दस गो दिया देते हैं, हमको पूरा पूरी सौ करना है। अस्सी गो ने वोट नहीं दिया, उसको भी दिया दो रे, पैंतालीस परसेंट वोट से जीता, ठीक है, अगला 200 वोट ज़्यादा लाया, तो इसका मतलब ये 45 से 200, मतलब ये 200 से ज़्यादा जीत गया, मतलब ये 45% से 200 कम लाया होगा। कैलकुलेशन करो, परसेंट वाला अलग रख दो, उसको अलग रख दो, आंसर। मतलब हम क्या कर रहे हैं, सामना ही तो कर रहे हैं क्वेश्चन का, वही कर रहे हैं ना, कितना 10%, पैंतालीस पैंतालीस नब्बे परसेंट और दस सौ ही तो पूरे बराबर हो गया, अवैध तो है ही नहीं, क्वेश्चन ने गलत बोल दिया, ठीक है, ये था, <clears throat> ऐसे ही बनता है। आगे बढ़े, आगे मैया <laughs> खत्म। अब मैच द फॉलोइंग, थोड़ा सा संतुष्टि हो जाएगा इसे। कम टू ग्रीफ, ने बोले बैट लिए थे, ग्रीफ साला फट गया, अब लास्ट में हम दुख हो गए कि साला अब तो हम नहीं पाएंगे खेलने, असफल हो जाएंगे, मेरे साथ तो भयानक दुर्घटना हो गया, फाड़ दिया बड़ा आदमी, तो इसको बोलते हैं दुर्घटना या असफल हो जाना, पहला नंबर। दूसरा come to light, come to light का मतलब क्या होता है, प्रकाश में लाना किसी चीज को, जो छुप गया है उसको लाइट में लाना, है ना, तो प्रकाश में आना। कम टू द पॉइंट, मुद्दे पर आओ यार, है ना, मुद्दे की बात करो, कम टू द पॉइंट। तीन, कम ट्रू, ट्रू मतलब क्या, सच, मतलब सपना सच हो रहा है धीरे धीरे, तो सपने सच होना, कम ट्रू हो गया ना। Come to term with something, मतलब कम टू टर्म, उस टर्म में हम आ गए, विथ समथिंग, जो किसी चीज का था उसी चीज में हम आ गए, मतलब हम हालात से समझौता कर ले वही चीज। आज हमको मान लेते हैं कि बहुत बड़ा गाड़ी का शौक है, है ना, हार्ले डेविडसन बुलेट, लास्ट में स्प्लेंडर प्लस आ गई, क्यों पैसा नहीं था, हालात से समझौता कर ली, वही ठीक है मेरे लिए, वही तो किसी चीज़ के साथ समझौता करना, हालात से समझौता करना। कम वाट में चाहे जो भी हो जाए हम वो काम करके देंगे, कम वाट में चाहे जो हो जाए, है ना, हम करेंगे तो करेंगे। कूल अबाउट वर्किंग, काम करने में एकदम कूल है, बढ़िया है, इस काम करने के लिए तैयार है। कूल एज अ कुकुम्बर, खीरे के जैसा एकदम कूल रहना। गर्मी में भी खीरा कैसा रहता है, गर्मी में सबको पानी की कमी होता है, लेकिन खीरा तरबूज में पानी भरल रहता है, कूल रहता है। ठंडा हो कोई मतलब नहीं, गर्म हो कोई मतलब नहीं, मेरे अंदर पानी मिलेगा, बरसात हो चाहे कुछ हो, मतलब कूल रहता है वो लोग। तो कूल एज अ कुकुम्बर का मतलब क्या होता है, धैर्यवान, एकदम शांत होना। कूल हिज हिल्स का मतलब था अपना एड़ी एकदम कूल अच्छे से खड़ा है, मतलब किसी का इंतजार करना पसंद है तब तो, और नहीं तो ऐसे चलते रहता, बेचैन रहता तो चलते रहता, कहाँ गले कहीं मंगरू ठिन भाग तो ना गले, हमरा कहले ले अबे, ऐसा है ना। तो वो इंतजार नहीं है, परेशानी में है वो। कूल हिज हिल्स मतलब आराम से खड़ा ना, जाएंगे कहाँ, मेरे ही पास तो आएंगे, है ना। <clears throat> तो कूल हिज हिल्स का मतलब क्या होता है, इंतजार करना। कोप विथ है, कोप विथ है, लेकिन हम बोले कॉपी विथ, सामना कर रहे थे ना अभी क्वेश्चन से, तो कोप विथ मतलब सामना करना।
ये हो गया खत्म, है ना, अच्छे से याद होगा। आप क्या करें, वीडियो अगर थोड़ा सा अगर लग रहा होगा कि अरे साला इतना लंबा हो गया, लेकिन कोई चीज़ अगर बहुत लंबे समय तक याद रखना हो ना तो थोड़ा टाइम देना पड़ता है, क्योंकि पाँच मिनट का हम ये चाहते तो पाँच मिनट में बना देते वीडियो। कैसे पाँच मिनट में बनाते? अच्छा, इसका ये हिंदी है और ये होगा, चलिए नेक्स्ट, इसका कोपित सामना करना, आपको अब लगता है कोपित मतलब सामना करना होता है, चलिए ठीक है, ये तो पाँच मिनट भी नहीं लगता, लेकिन अगर कोई चीज़ लंबा तक याद रखना है तो उसको टाइम देना पड़ता है। जिसके साथ हम ज़्यादा समय बिताते हैं ना, वो याद भी ज़्यादा दिन तक रहता है। तो चलते मिलते हाय हेलो मेला में मिले, अगला दुर्गा पूजा में भुला जाएंगे, ऐसा ही होता है इसके साथ, ठीक है। आप क्या करिए, इसको डबल फास्ट करके देख लें, है ना, डबल फास्ट कीजिएगा हो जाएगा छः सात मिनट। उम्मीद करते हैं कि सेशन ठीक लगा होगा, ठीक लगा तो आप हमारे साथ कंटिन्यू बने रहें, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।